हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. Last video में हमने सीख लिया था कि what is binary search, उसकी थ्योरी हमने समझ ली थी, Binary Search का कोड हमने समझ लिया था, कोड करके भी हमने देख लिया था, ठीक है। अब बात करते हैं प्रॉब्लम्स की। मैंने आपको कहा था कि Binary Search में आपको बिल्कुल चैम्प बनाया जाएगा। कोई आप किसी इंस्टीट्यूट में जाकर डीएसएल का कोर्स लें, किसी इंस्टीट्यूट में जाकर कॉम्पिटेटिव का कोर्स लें, जितनी Binary Search आपको वहां पर पैसे में पढ़ाई जाने वाली है उतनी ही Binary Search या उससे ज़्यादा हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन solve करने वाले हैं। तो हम टारगेट करने के हम तीन वीडियोस बनाएंगे Binary Search के प्रॉब्लम से रिलेटेड, ठीक है। तो उसमें से पहली वीडियो ये है, यहाँ पे हम Binary Search के कुछ प्रॉब्लम्स को solve करने वाले हैं। अगर मैं बात करूँ भैया कौन कौन सी प्रॉब्लम वो होने वाली है, तो हम बात करेंगे यार किसी भी सॉर्टेड array के अंदर हम किसी भी करेक्टर की, किसी भी नंबर की फर्स्ट और लास्ट अकरेंस निकालने वाले हैं, हम टोटल नंबर ऑफ अकरेंस निकालने वाले हैं, हम निकालने वाले हैं कि एक Mountain Array में पीक Element कैसे आप निकालेंगे, हम निकालने वाले हैं कि यार एक रोटेटेड array में उसका Pivot Element कैसे आप निकालोगे, एक रोटेटेड array में आप एक Element को सर्च कैसे करोगे। तो बहुत सारी चीज़ें समझने को, बहुत सारा Programming करने को तैयार हो जाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारी पहली प्रॉब्लम के साथ। ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, सिंपल से काम करना है। आपके सामने मैंने पहली प्रॉब्लम खोल के रखी है कोड स्टूडियो पर। इसका नाम है first and last position of an element in a sorted array. आपको पहली और लास्ट पोजीशन निकालनी है एक array के अंदर जो कि सॉर्टेड है। किसकी पोजीशन निकालनी है? Element की, ठीक है। आपके पास एक सॉर्टेड array पड़ा होगा, एग्जांपल नीचे देखते हैं एक बार। सॉर्टेड array इस प्रकार का zero five five six six six, इसमें आपको क्या करना है, थ्री की पोजीशन निकालनी है। थ्री तो है ही नहीं, तो आपने आंसर माइनस वन भेज दिया कि first position last position minus one होगी, क्योंकि एग्जिस्ट नहीं करता। अगर आपने बोला कि यार यहाँ पर इस array में zero zero one one two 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 में टू की फर्स्ट और लास्ट पोजीशन निकालो, तो फर्स्ट पोजीशन क्या है, ये वाली, इसका इंडेक्स क्या है zero one two three four, तो आपका आंसर आ गया फोर। और लास्ट ऑकरेंस क्या है, ये वाली, इसके zero one two three four five six seven, तो आपने आंसर दिया सेवन। तो आपको किसी भी एक Element की लेफ्ट मोस्ट ऑकरेंस का इंडेक्स और राइट मोस्ट ऑकरेंस का इंडेक्स आउटपुट में देना है। अगर नहीं एग्जिस्ट करता वो Element आपके array के अंदर, तो भैया माइनस वन रिटर्न कर देना। समझ आ गई बात? ये चीज़ हम समझ चुके हैं। यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो देखो ये एक array है, इसमें सिर्फ टू पड़ा हुआ है और हमें टू की ही फर्स्ट और लास्ट अकरेंस बतानी है। तो फर्स्ट ऑकरेंस भी यही है जो कि जीरो इंडेक्स पे है, और लास्ट ऑकरेंस भी यही है जो जो कि जीरो इंडेक्स पे है, तो आपका आंसर जीरो जीरो आ गया, ठीक है। ये तो क्वेश्चन हमने सैंपल टेस्ट केस देख लें, क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। अभी तक तो हमने जो इंट्यूशन कह रही है वही बता दिया आपको, आगे देखते हैं। You have been given a sorted array, sorted array दिया हुआ है, इसके अंदर एन Element पड़े हुए हैं और आपको एक इंटीजर के दिया हुआ है। आपको बताना है कि इस इंटीजर के की फर्स्ट यानी लेफ्ट मोस्ट और लास्ट यानी राइट मोस्ट ऑकरेंस कौन से इंडेक्स पर है, आपको वो इंडेक्स प्रिंट करना है। यहाँ पे लिखा है कि अगर वो प्रेजेंट नहीं है तो आपको माइनस वन प्रिंट करना है, ठीक है। इसमें लिखा हो कि array के अंदर डुप्लीकेट Element एग्जिस्ट कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे एग्जांपल दिया जीरो वन फाइव और के की वैल्यू वन है, तो वन की पहली ऑकरेंस लेफ्ट मोस्ट ऑकरेंस कहाँ पे आ रही है, जीरो वन फर्स्ट इंडेक्स पे, और राइट मोस्ट ऑकरेंस आ रही है ये वाली, ये कौन से इंडेक्स पे है, रुक जाओ रुक जाओ, राइट मोस्ट ऑकरेंस है ये वाली, कौन से इंडेक्स पे है, जीरो वन टू, तो आपका आंसर आ गया टू राइट मोस्ट में और वन आ गया लेफ्ट मोस्ट में। बहुत बढ़िया, ये चीज़ हम समझ चुके हैं, ठीक है। आप अच्छे से इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे, पूरा ध्यान से सारे कंस्ट्रेंट्स देखेंगे, ध्यान से आउटपुट फॉर्मेट पढ़ेंगे, ध्यान से इनपुट फॉर्मेट पढ़ेंगे कि किस प्रकार इनपुट दिया हुआ है। अगर हम ध्यान से इनपुट को देखें तो पहले बोलता है कि पहला इनपुट जो होगा वो टेस्ट केस दर्शाया, कितने टेस्ट केस आप एंटर करना चाहते हैं। फिर बाद में दो इनपुट हैं जो कि पहला array के साइज को दर्शा रहा है, दूसरा के की वैल्यू को दर्शा रहा है। फिर जो लास्ट लाइन में, तीसरी लाइन में इनपुट है वो एन कैरेक्टर्स हैं, एन नंबर्स हैं, इंटीजर्स हैं जो कि आपके array में स्टोर होने वाले हैं। तो यहाँ पर ध्यान से देखें तो दो टेस्ट केस होंगे, एन की वैल्यू छः यानी कि array का साइज छः, के की वैल्यू तीन यानी तीन सर्च करना है, और ये आपके array का कंटेंट। सेकंड टेस्ट के शुरू हो रहा है कि यार array का साइज आठ और के की वैल्यू दो और ये आपके array का कंटेंट। आपने आंसर उसी प्रकार दे दिया, पर हमें इसकी फिक्र नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? क्योंकि हमें यहाँ पर इन्होंने एक फंक्शन बना के दे दिया और हमें सिर्फ ये फंक्शन के अंदर अपना कोड करना है और बाकी चीज़ें हमें ध्यान में रखने की नीड नहीं है। ये बात समझ में आ गई। अब आते हैं हमारे मेन मुद्दे पे जो कि फर्स्ट पोजीशन निकाल के दो और लास्ट पोजीशन निकाल के दो।
सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार बात करते हैं Coding Ninjas के बारे में। इस फ्री DSA course को आप तक पहुंचाने में कंटेंट क्वालिटी, कंटेंट एक्सपर्टीज से लेकर वीडियो स्पॉन्सरशिप तक एक मेजर चंक जो है Coding Ninjas ने सपोर्ट किया है ताकि आप तक कोर्स पहुंच पाए। Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, कोर सब्जेक्ट ओ एस डी वगैरह पढ़ लूँ मैं यार, DSA कर लूँ, जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
मैंने आपको बोला यार, मुझे इसने क्वेश्चन में बोला है कि सॉर्टेड array है, तो सॉर्टेड array में अगर मुझे कुछ सर्च करना है तो मेरे को तो पता है कि यार ऑप्टिमल सोल्यूशन क्या होगा, जहाँ पे मैं ओ लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी में सर्च कर पाऊँ, तो वो क्या होता है, वो भाई साहब Binary Search होता है। तो अब मुझे देखना है कि क्या यहाँ पर मैं Binary Search के कॉन्सेप्ट को यूज करके पहली और लास्ट ऑकरेंस निकाल पाऊंगा। तोड़ देते हैं इसको दो प्रॉब्लम में। पहली प्रॉब्लम क्या कहती है कि सिर्फ फर्स्ट ऑकरेंस निकाल दे दोस्त, फर्स्ट ऑकरेंस निकाल दे, या फिर हम बोल सकते हैं कि लेफ्ट मोस्ट ऑकरेंस। और दूसरी प्रॉब्लम क्या कहती है कि यार राइट मोस्ट ऑकरेंस निकाल दे, या फिर आपका वही लास्ट अकरेंस ठीक है? तो पहले हम ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद में ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। सिंपल एक एक दो भागों में हमने इस क्वेश्चन को तोड़ दिया है, अब इसको हम सॉल्व करेंगे और बड़े प्यार से सॉल्व हो जाएगा। ध्यान से देखते हैं हुआ क्या होगा। हमारे पास एक एग्जाम्पल ये पड़ा यार कि one two three three five हमें बोला है कि यार जो की है वो है थ्री तो थ्री की फ़र्स्ट और लास्ट बता दो। फ़र्स्ट अकरेंस क्या है और लास्ट अकरेंस क्या है, ये मुझे बता दो। हमने बोला ठीक है, मैं फ़र्स्ट लास्ट को बाद में देखूँ, पहले फ़र्स्ट निकाल लेता हूँ। ठीक है? अब दिमाग लगाते हैं इसे Binary Search वाला कि यार Binary Search इसमें कैसे अप्लाई आप करने वाले हैं। बहुत सिंपल कोड था, आपने लास्ट टाइम भी देखा था यार। अगर आपको दिखाऊं तो आपने इस प्रकार कुछ कोड लिखा था कि यार मेरा स्टार्ट ऐसा है एंड ऐसा है, मैं मिड निकाल लिया। फिर मैं क्या करूंगा, अगर मुझे Element मिल गया तो उसका इंडेक्स रिटर्न कर दूंगा, नहीं तो या तो राइट पार्ट में चला जाऊंगा या तो लेफ्ट पार्ट में चला जाऊंगा। इस प्रकार आपने Binary Search लिख दी थी, है ना। कुछ कुछ याद आ रहा है आपको, अगर नहीं याद आ रहा तो लास्ट वाली वीडियो देख के आना, ठीक है। इस array के इंडेक्सेस की अगर हम बात करूँ तो ये हो गया zero one two three four. अब सर्च लगाते हैं एक बार। मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि यार सबसे पहले ना मिड निकाल लो। तो मिड कैसे निकलेगा भाई, मिड कैसे निकलता है, start plus end upon two, यानी कि zero plus five, sorry sorry four, ये स्टार्ट है और ये एंड है, zero plus four upon two, two आ गया। इसका मतलब कि ये वाला Element मेरा मिड वाला Element है, ठीक है। इसको मैंने की के साथ कंपेयर कराया, मैंने क्या लिखा कि three is equal to equal to three, भाई ये तो सही आ गया। Binary Search के इसमें इसमें क्या करते थे भाई, ये तो सही आ गया, ट्रू आ गया, इसका इंडेक्स रिटर्न कर दो। बट यहाँ पर हमें लेफ्ट मोस्ट Element चाहिए, तो हमने क्या बोला कि इसका आंसर ना स्टोर करा लो कहीं पे, यानी जो भी इसका इंडेक्स है टू उसको स्टोर करा लो। ये हमने स्टोर करा लिया और हमने क्या किया, दो पार्ट है हमारे पास, पहला पार्ट दूसरा पार्ट। हमने क्या बोला कि यार हमें तो लेफ्ट वाले लेफ्ट मोस्ट अकरेंस को निकालना ना, फर्स्ट अकरेंस को निकालना है, तो चेक कर लेते हैं कि यार क्या पता राइट वाले पार्ट में और थ्री हो, तो राइट वाले पार्ट में चले गए। राइट वाले पार्ट में कैसे जाओगे आप, यहाँ पे स्टार्ट था, यहाँ पे एंड था, एंड को यहाँ पर लाकर, इसका मतलब एंड is equals to या e is equals to mid minus one. एक के साथ पता लग गया यार अगर इक्वल आ जाता है तो मुझे आंसर को स्टोर करा लेना है और मुझे लेफ्ट वाले पार्ट में सर्च करना है। लेफ्ट वाले पार्ट में क्यों जा रहे हैं, क्योंकि हमें लेफ्ट मोस्ट अकरेंस चाहिए या फिर फर्स्ट अकरेंस चाहिए। अगर मुझे राइट मोस्ट चाहिए होती है मैं राइट वाले पार्ट में चला जाता, ठीक है। इसके आगे चलते हैं, अगली कंडीशन क्या होगी, मान लो कोई ऐसा नंबर आया जो कि इस की से बड़ा होता, ठीक है, मान लो फाइव आया होता तो फाइव ग्रेटर देन थ्री होता। अब क्या करेंगे, तो अगर हमने मान लिया कि फाइव हमारा मिड आया होता, मान लिया अज्यूम कर रहे हैं, तो हमारा दो चॉइस होती, पहली क्या राइट वाला पार्ट जहाँ कुछ भी नहीं है और लेफ्ट वाला पार्ट। फाइव जो है ग्रेटर देन थ्री है, की हमारी थ्री थ्री, तो कॉमन सेंस वाली बात है, अगर फाइव बड़ा है तो या मैं लेफ्ट पार्ट में सर्च करूँ जाके राइट पार्ट में करूँ, फाइव बड़ा है ना तो मैं लेफ्ट पार्ट में सर्च करूंगा। लेफ्ट पार्ट में सर्च कैसे करते हैं, एंड को उठा के यहाँ पे ले आते हैं, तो यानी कि अगर आपका A R R of mid बड़ा है की से, ठीक है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, आप एंड जो है वो मिड माइनस वन कर देंगे। जब मैं ई लिखता हूँ या एंड लिखता हूँ सेम चीज़ है, ठीक है। अब दो चीज़ें हम कर चुके हैं, पहले हमने इक्वल टू वाली कंडीशन चेक कर ली, फिर हमने ग्रेटर वाली कंडीशन चेक कर ली, हम लेस देन वाली कर लेते हैं। तो हमने बोला कि if A R R of mid is less than key, इस केस में क्या करोगे यार, तो इस केस में हम ये एग्जांपल ले सकते हैं कि मान लो कि हमारा मिड जो है वो टू पे आया होता तो क्या करते, तो हम क्या करते, टू जो है वो लेस देन थ्री आ गया, थ्री क्या है यहाँ पे, इस की की बात कर रहा हूँ मैं। तो दो चॉइस है, या तो लेफ्ट पार्ट में देखो या तो राइट पार्ट में देखो। तो मैंने बोला कि यार हमें जो सर्च करना है तुम्हारी की है वो तो बड़ी है ना टू से, तो यानी कि वो लेफ्ट पार्ट में तो हो नहीं सकती, राइट पार्ट में होगी। तो मैंने अपने स्टार्ट को यहाँ पे ले लिया, यानी कि start is equals to mid plus one. बहुत बढ़िया। हमारे Binary Search के कोड में जो कंडीशंस थी ये तीन वाली, वैसी ही तीनों कंडीशन हमने यहाँ पर निकाल लिया है फर्स्ट अकरेंस के लिए। पहली कंडीशन क्या कहती है, पहली कंडीशन हमें ये कहती है कि अगर तेरा इक्वल आ जाएगा ना दोस्त, कुछ नहीं करना, आंसर को स्टोर करा और एंड को पीछे ले जा, क्योंकि लेफ्ट मोस्ट अकरेंस चाहिए इसलिए। राइटिंग में थोड़ा सा ध्यान ना दें। दूसरा केस क्या बोला हमने, बोला कि अगर तेरा की जो है वो छोटा है मिड से, अगर की छोटी है मिड से तो लेफ्ट पार्ट में आ जा, लेफ्ट पार्ट में कैसा आएगा, एंड को पीछे ले आ। हमने बोला की जो है वो बड़ी है मिड से, यानी कि राइट पार्ट में जाना है, तो यानी एस को आगे ले आ। इस प्रकार हमने ही तीन कंडीशन निकाल ली है। अब हमारा कोड करना बहुत ज़्यादा आसान हो गया। एक बार कोड करते हैं, आपको दोबारा समझाऊंगा उसके बाद आके, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि यार ये तेरा कोई array है फाइव, इसमें हमने लिखा one comma two comma three comma three comma five, और मैंने बोला कि मैंने एक फंक्शन बना रहा हूँ जिसका नाम है फर्स्ट अकरेंस, या हाँ फर्स्ट अकरेंस, इस प्रकार मैंने लिख दिया। इसका नाम है, यहाँ पे मैंने array पास कर दिया, यहाँ मैंने साइज पास कर दिया और यहाँ मैंने की पास कर दी, ठीक है। इतना पास करने के बाद मैं यहाँ पे आया, मुझे क्या पता है कि यार पहले तो मुझे अपना स्टार्ट और एंड बनाना पड़ेगा। मैंने बोला कि यार स्टार्ट जो है वो है ज़ीरो, एंड जो है वो है एन माइनस वन, और मिड मैंने बना लिया है अपने फॉर्मूले से जो कि था S plus E minus S by two, ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया था। फिर हमने बोला कि जब तक start less than equal to E है तब तक चलो, क्या करना है, तीन कंडीशन हो सकती है यार, तीनों लिख लेते हैं एक बार। पहली कंडीशन कि A R R of mid जो है वो is equal to is equals to key है, बहुत बढ़िया। एल्स if, अगली कंडीशन क्या हो सकती है कि भाई जो हमारी जो की है वो बड़ी है ए आर आर मिड से, राइट। एल्स if आपकी जो की है वो छोटी है A R R of mid से। ये थर्ड कंडीशन हमने लिखी है, इसकी नीड नहीं थी, इसकी जगह मैं अगर ऐसे सिंपल लिख देता एल्स तब भी बात बन जाती, बट आपकी क्लैरिटी के लिए मैंने इसको लिख दिया है, ठीक है। आप एल्स लिख के काम चला सकते हैं। तो ये तीन कंडीशन आ गई है, हमें पता है इसके बाद अपने मिड को अपडेट करना होता है, तो हम मिड को हम यहाँ पे अपडेट कर देते हैं।
अब हमने यहाँ पे लिखी हुई चीज़ यार कि हमें एक आंसर बनाना पड़ेगा। स्टार्टिंग में मान लो हमने आंसर जो है इनिशियलाइज कर दिया माइनस वन से, और जब ये इक्वल हो जाएगा की के, तो यार हमें, हमने क्या करना है, हमने आंसर को स्टोर करा लेना है कि आंसर में मिड स्टोर करा लिया हमने, जो इंडेक्स था वो हमने स्टोर करा लिया। और हमें क्या करना है, हमने एंड को पीछे लेके आना है, ठीक है। हमने जब बोला कि की बड़ी है आपके मिड वाले से, तो यार राइट वाले पार्ट में जाना है। मैंने लिख दिया कि राइट में जाओ। राइट में जाने के लिए क्या करते हैं, राइट में जाने के लिए एस को आगे ले आते हैं, S is equals to mid plus one. और जब की छोटी है इसका मतलब लेफ्ट वाले पार्ट में जाना है, तो भाई साहब लेफ्ट वाले में जाओ। और लेफ्ट में जाने के लिए क्या करते हैं, ई को पीछे ले आते हैं, ठीक है। इस प्रकार आपने अपना यहाँ पे ना आंसर रिटर्न कर दिया और इस प्रकार आपका फर्स्ट ऑकरेंस का कोड आपने कंप्लीट कर लिया। बढ़िया, बड़ा सिंपल सा कोड लग रहा है दिखने में, कुछ खास मेहनत लगी नहीं। क्या करा हमने, ज़्यादा कुछ खास थोड़ी करा। हर चीज़ बिल्कुल सेम है, हर चीज़ बिल्कुल ही सेम है, यहाँ तक कि ये वाली दो कंडीशन भी हमारी सेम ही है, ठीक है। ध्यान से देखा तो देखो ये वाली दो कंडीशन हमारी सेम ही है। पूरे कोड में कहाँ पर चेंज आया है, सिर्फ यहाँ पर। अगर मैं आपको दिखाऊं तो पूरे कोड में सिर्फ यहाँ पर चेंज है। जब इक्वल है उसमें रिटर्न मिड पहले करते थे, अब हमने क्या कर दिया, आंसर स्टोर करा के एंड को पीछे लेके आ गए। सिर्फ इतना कोड में चेंज है, बाकी सब कुछ सेम है जो Binary Search में हमने किया था। इन दो लाइन की गेम है बस, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे आके क्या बोला कि यार प्रिंट करा के देखते हैं सही चल भी रहा है कोड या वैसे सही। हमने बोला कि यार सी आउट फर्स्ट अकरेंस, अरे यार स्पेलिंग ऑफ थ्री इज, ठीक है। इस प्रकार आपने अपना कोड लिख दिया। अब मैंने इसको बोला कि चला के दिखाओ मुझे एक बार, मैंने रन कर दिया, एरर आ गया। उसने क्या बोला कि यार ए आर आर क्या चीज़ होती है, इसका नाम तो ई वन रखा है ना, ई वन रख देते हैं। दोबारा चलाते हैं। इसने बोला first occurrence of three is two. देखो यहाँ पे लिख देता हूँ इज एट इंडेक्स। अब चलाते हैं, आपको और अच्छे समझ में आएगा। इसने बोला first occurrence of three is at index two. तो देखो हमारा आंसर क्या आना था इस केस के अंदर, ये इंडेक्स था आपका zero one two three four. कायदे से हमारा आंसर क्या होना चाहिए, और इसका इंडेक्स क्या है टू, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। मजा आ गया इस चीज को समझ के। अब अगर मैं बोलूँ कि राइट वाला क्वेश्चन करना भी बहुत आसान है, छोटा सा चेंज लगेगा, राइट मोस्ट अकरेंस निकालना है फिर लास्ट अकरेंस निकालना। तो मान लो मैंने इसी फंक्शन को कॉपी कर दिया और मैंने यहाँ फर्स्ट की जगह लिख दिया लास्ट अकरेंस, ठीक है। और मैंने क्या बोला कि यार लास्ट अकरेंस के लिए हर चीज़ सेम रख लेना, हर चीज़ सेम रख लेना, बस यहाँ पे ना एंड की जगह ना स्टार्ट को मिड प्लस वन कर देना। लो हो गया कोड कंप्लीट, डन। इतना ही करना था। आपने बोला भैया मजा आ गया रे तो देख के, चला के दिखाओ, गलत तो नहीं बता रहे आप हमें कहीं। मैंने कहा ठीक है भाई एक बार चला के दिखाता हूँ।
मैंने लिखा यहाँ पर कि यार last occurrence of three is at index, यहाँ मैंने इसको चेंज कर दिया लास्ट अकरेंस, इसको मैंने चेंज कर दिया ई वन फाइव थ्री, ठीक है। हम इसको चला के देखते हैं। मैंने रन कर दिया, उसने बोला लास्ट अकरेंस, यहाँ स्पेस देता हूँ यार एक, आप चलाते हैं, उसमें last occurrence of three is at index three. चलो मैं आपको दिखाऊं अगर यहाँ पे, तो फर्स्ट अकरेंस ये थी और लास्ट अकरेंस ये थी, और ये कौन से इंडेक्स पे है, ये थ्री इंडेक्स पे है, राइट। यहाँ पे ये थ्री इंडेक्स है, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। मान लो मैंने इसको थोड़ा और बढ़ा दिया, मैंने यहाँ पे तीन चार थ्री और लिख दिया, three comma three comma three comma three comma three comma, इस प्रकार। कितना साइज हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। साइज अपडेट कर देते हैं यहाँ भी। अब मैंने चला के दिखाया, फर्स्ट अकरेंस आएगी जीरो वन टू पे, यानी पहले वाले का आंसर टू होना चाहिए, और लास्ट अकरेंस आएगी कहाँ पर, ये आपका ग्यारह है तो नौ आंसर आना चाहिए, ठीक है। हमने चलाया तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है यार। फर्स्ट अकरेंस आ रही है इंडेक्स टू पे और लास्ट अकरेंस आ रही है इंडेक्स नाइन पे, तो हमारा कोड बिल्कुल सही चल रहा है। भैया एक बार सेकंड वाला कोड समझाओ, लास्ट अकरेंस वाला, इसमें आपने क्या किया है, बहुत बढ़िया, ये समझाते हैं आपको एक बार। मैंने आपको बोला कि यार आपके पास ना एक एरे पड़ा हुआ था, ये वाला, इसमें पड़ा है one two three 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 five, ठीक है। आपको पता है कि यार इंडेक्स होते हैं zero one two three four five six इस प्रकार। अब आपने क्या बोला कि पहले मैं मिड निकाल लेता हूँ, है ना, Binary Search में मिड निकालने वाली गेम है सारी। S plus E upon two, S क्या है जीरो और ई क्या है सिक्स, और ये हो गया टू, ये आ गया थ्री। थर्ड इंडेक्स पे क्या पड़ा हुआ है, ये पड़ा हुआ है, तो आपका ये हो गया मिड। आपकी की जो थी वो क्या है, वो थ्री है। मुझे क्या निकालना है, मुझे लास्ट अकरेंस निकालनी है, ठीक है। तो देखो क्या किया मैंने, मैंने इसको कंपेयर किया, three is equal to equal to three आ गया। अच्छा, इस केस में मैं क्या करता हूँ, आंसर स्टोर कर लेता हूँ। कैसे करता हूँ क्या, आंसर में आपका मैंने मिड स्टोर कर लिया इस प्रकार, और फिर मैं क्या करता हूँ, मैं देखता हूँ मुझे कौन से पार्ट में जाना है, पार्ट डिसाइड करता हूँ। मेरे पास यहाँ पे दो पार्ट हैं यार, पहला पार्ट ये, दूसरा पार्ट ये। मुझे लास्ट अकरेंस निकालनी है, ठीक है, मुझे लास्ट अकरेंस निकालनी है। तो अब कॉमन सेंस लगाओ, लास्ट अकरेंस निकालने के लिए लेफ्ट पार्ट में जाऊंगा या राइट पार्ट में जाऊंगा? ऑब्वियसली राइट पार्ट में मैं जाने वाला हूँ। तो अगर मुझे राइट पार्ट में जाना है तो ये देखो यहाँ पे स्टार्ट था और यहाँ पे एंड था, तो अगर मुझे राइट पार्ट में जाना है तो स्टार्ट को मुझे उठा के यहाँ पर लाना पड़ेगा। वो कैसे होगा, start is equals to mid plus one, done. तो इस प्रकार हमने वो इक्वल टू वाली कंडीशन के अंदर स्टार्ट मिड प्लस वन कर दिया। बाकी दो कंडीशन क्या कहती है कि यार एक कंडीशन कहेगी कि आपकी बड़ी है ए आर आर मिड से, यानी जो आप सर्च कर रहे हैं वो मिड वाले Element से बड़ा है, तो कहाँ पे आएगा यार? अगर बड़ा है तो राइट साइड में आएगा, राइट साइड जाना है मुझे, राइट वाले पार्ट में जाना है। और राइट वाले पार्ट में जाने का अभी हमने देखा कैसे जाते हैं, स्टार्ट को मिड प्लस वन करके। अगर हम यहाँ पे देखें तो मैं बात कर रहा हूँ लाइन नंबर थर्टी नाइन की। अगर मैं बोलूँ कि की जो है वो छोटी है ए आर are of mid से, जो हम सर्च कर रहे हैं वो मिड वाले Element से छोटा है, लेफ्ट में जाओगे राइट में जाओगे, ऑब्वियसली लेफ्ट में जाओगे। और लेफ्ट में कैसे जाते हैं, मान लो अगर हमें लेफ्ट में जाना होता तो हम ई को उठाकर यहाँ उठा लाते हैं ना, इस प्रकार जाते हैं। तो यार बड़ा आसान है, ई को हमने मिड माइनस वन कर दिया, तीन कंडीशन बन गई, एक दो तीन, आप जीत चुके हैं। इस प्रकार आपने दो फंक्शन हमने तैयार कर लिए, फर्स्ट अकरेंस और लास्ट अकरेंस के लिए। इसको एक बार ना हम चला के देख लेते हैं कि हमारा सही से कोड चल भी रहा है या नहीं चल रहा है। मतलब हमने यहाँ तो देख लिया, हम यहाँ सबमिट करने की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो कोड लिखा है वो लिखा हुआ है वेक्टर के द्वारा कि यार वेक्टर आपको दिया हुआ है, उसका वेक्टर का साइज दिया हुआ है और के दिया हुआ है। तो वेक्टर के बारे में मैंने आपको बताया था कि इसको भी array ही मान के चलो, उस प्रकार से काम चलने वाला है, यहाँ पे कुछ खास मुश्किलें नहीं आएंगी और देख लो। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे दो पर हमने जो फंक्शन बनाए हैं वो बनाए हैं array के हिसाब से, उसको चेंज कर देंगे, कोई बात नहीं। तो पहले मैंने अपना फर्स्ट अकरेंस वाला फंक्शन बना लिया, यहाँ पे मैंने यहाँ पे डाल दिया इसको, फिर मैंने अपना लास्ट अकरेंस वाला भी डाल दिया, ठीक है। इसको थोड़ा सा अपडेट करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें वेक्टर दिया हुआ है ना, हमें यहाँ भी वेक्टर भेजना पड़ेगा। हमने इसको बोल दिया कि यार ये ना वेक्टर है, ठीक है। बाकी कोड हमारा वो सेम रहने वाला है, कुछ फर्क फर्क नहीं पड़ेगा उससे। फिर इसके बाद मैं यहाँ बोल दिया यार ये भी वेक्टर है, ठीक है। तो इस प्रकार हमने अपना कोड लिख लिया। अब हमें क्या करना था, यहाँ पे एक पेयर वापस भेजना है। पेयर क्या होता है भाई ये समझाओ एक बार, चलो ये समझाते हैं। जब हम लिखते थे कि यार int a is equal to three, तो क्या होता था कि यार आपका एक डब्बा बन जाता था मेमोरी के अंदर, इसका नाम ए होता था, उसमें थ्री वैल्यू डल जाती थी, इस प्रकार काम होता था। अगर मान लो मुझे दो वैल्यूज भेजनी हो एक साथ, मुझे दो वैल्यूज भेजनी हो, ठीक है, दो इंट भेजनी हो एक साथ, किसी को बोलना हो कि दो इंट ले ले, कैसे दूंगा, हमें तो पता ही नहीं, हमें देना ही नहीं आता अब तक। हम तो हद से क्या कर सकते हैं, array में डाल के दे देंगे। हमने एक array बना लिया जिसका साइज दो है, उसके अंदर हमने दो चीज़ डाल दी, जीरो और वन, या फिर जो भी है एट और नाइन, जो आपका मन करे, और वो आपने किसी को पकड़ा दिया। मैं क्या बोलूँ कि यार मेरे पास एक और अच्छा तरीका है, एक और तरीके से आपको आसान तरीके से चीज़ कर सकते हैं। तो एक चीज़ होती है पेयर, इसके बारे में बात करेंगे हम, क्लासेस ऑब्जेक्ट्स की बात करेंगे तो समझाऊंगा आपको मैं। आपने मतलब pair of int comma int p ऐसा, तो आपने मेमोरी के अंदर एक डब्बा बना लिया जिसके अंदर दो चीज़ें आ सकती है। अब वो दो चीज़ आपकी मर्जी, आप क्या डालना चाहते हैं, ठीक है। तो देखो आपने कैसे बनाया, मैंने बोला कि मुझे फाइव और सेवन डालना है, तो मैंने बोला कि एक पेयर बना लो दोस्त, pair of int comma int, दोनों इंटीजर हैं इसलिए ये मतलब पहली वैल्यू बताता है, ये दूसरी वैल्यू बताता है कि दोनों किस टाइप की होंगी, ठीक है। आपने पेयर बना दिया, फिर आपने बोला कि यार पी डॉट फर्स्ट जो पहला Element है वो है फाइव, आपने बोला पी डॉट सेकेंड दूसरा Element है वो है सेवन। इस प्रकार आप कुछ कुछ करने वाले हैं। एक बार इंप्लीमेंट करके देखते हैं। मैंने यहाँ पे क्या बोला कि यार पेयर बनाओ, pair of int comma int p, और यहाँ पी डॉट फ़र्स्ट जो है वो कर दो। क्या करना है? फ़र्स्ट अकरेंस, फ़र्स्ट अकरेंस वाली कॉल मारनी है हमें, ये वाली फ़ंक्शन कॉल करनी है। मैंने बोला फ़र्स्ट अकरेंस ऑफ़ क्या, A R R comma size कितना एन, क्या सर्च और क्या भेजना है इनपुट में, की की वैल्यू, की क्या है के। इस प्रकार मैंने अपना पी डॉट फ़र्स्ट बना लिया। फिर मैंने लिखा पी डॉट सेकंड, इसमें क्या डालना है, लास्ट अकरेंस, लास्ट अकरेंस के लास्ट फ़ंक्शन कॉल मार दो, last occurrence A R R comma N comma K, done. मुझे ये पेयर रिटर्न करना है, रिटर्न पी। एक बार रन करके देखते हैं चलेगा या नहीं चलेगा। सैंपल टेस्ट के से उठा लेते हैं। हमने ये उठा लिया और यहाँ पे हमने कस्टम टेस्ट केस में जाके डाल के रन कर दिया। देखते हैं क्या होता है। I think refresh करना पड़ेगा एक बार। नहीं, चल गया चल गया चल गया। जीरो थ्री और जीरो जीरो, जीरो थ्री और जीरो जीरो, हमारा कोड बिल्कुल सही चल रहा है यार, मजा आ गया। एक और टेस्ट केस वाला पकड़े अगर, मुझे पता है कि यहाँ पे क्लिक करके सारे सैंपल ऐसे आप चला सकते हैं, पर मैं ऐसा नहीं करता, मैं अकेला अकेला पकड़ के चलाता हूँ। <laughs> रन करते हैं इसको, हमने चला के देखा एक बार, और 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 minus one minus one four और सेवन बिल्कुल सही चल रहा है। क्या मैं इसको सबमिट कर दूं? आपको ये समझ में आई? मैंने एक पेयर क्रिएट किया, पेयर के फर्स्ट में मैंने फर्स्ट अकरेंस डाल दी, पेयर के सेकंड में मैंने लास्ट अकरेंस डाल दी और मैंने पेयर रिटर्न कर दिया। इस प्रकार हम काम कर रहे हैं, ठीक है। मैंने इसको सबमिट कर दिया, चल जा, करेक्ट आंसर। तो इस प्रकार हमने अपना फर्स्ट अकरेंस और लास्ट अकरेंस वाला कोड खत्म कर दिया। हमें समझ में आ गया कि फर्स्ट अकरेंस कैसे निकालते हैं, लास्ट अकरेंस कैसे निकालते हैं। मैंने आपको कोड में दिखा दिया कि गेम कुछ भी नहीं है, सिंपल Binary Search वाला ही कोड है, बस ये दो लाइन यहाँ पे एक्स्ट्रा लग गई है। इन दो लाइन के पीछे क्या लॉजिक लग रहा है, लेफ्ट जाना है या राइट जाना है, वो आपको मैं समझा चुका हूँ, आपको चीज समझ आ चुकी है, ठीक है। अब बात करते हैं इनकी एप्लीकेशन के बारे में, ठीक है। अच्छा भैया इतना कर लिया हमने, चलो मैं एक चीज और बताता हूँ आपको। मान लो कि हमें यहाँ पे क्या क्वेश्चन दिया होता कि मेरे पास ना सेम array है, ऊपर जो हमने लिखा था ना अभी, हमने एक array बना लिया वन टू थ्री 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 फाइव इस प्रकार का। और मेरा क्वेश्चन मुझे कहता है कि यार find total number of occurrence of three, ये मेरा क्वेश्चन मुझे कह रहा है कि तीन कितनी बार यहाँ पर आ रहा है वो मुझे बता दे, कितनी बार आ रहा है, एक दो तीन चार, आपका आंसर आ गया चार। कैसे पता लगाओगे? पहला तरीका लीनियर सर्च करके काउंटिंग कर लो। काउंटिंग कैसे कर रहे हो भाई? वर्स्ट केस में पूरा array ट्रैवर्स करना पड़ेगा, कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ एन हो गई। दूसरा तरीका Binary Search का यूज कर लो और लॉग एन में। कैसे भैया ये समझाता हूँ आपको। फर्स्ट अकरेंस निकालनी आ गई कि फर्स्ट अकरेंस कौन से इंडेक्स पे है, आ गई। आपको लास्ट अकरेंस निकालनी आ गई कौन से इंडेक्स पे है, आ गई। तो अगर मैं ये बोलूँ, अगर मैं इस केस की बात करूँ कि यार अगर मैं इसको इस तरीके से कर दूँ, ये मैंने यहाँ से हटाया, ये ऐसे कर दिया, मैंने आपको बोला इसका इंडेक्स है zero one two three four five और सिक्स, तो फर्स्ट ऑकरेंस कहाँ पर है, इंडेक्स टू पे, और लास्ट ऑकरेंस कहाँ पर है, इंडेक्स फाइव पे, है ना। तो नंबर ऑफ ऑकरेंस क्या होगी, देखो बड़ा प्यारा गेम है, number of occurrence, total number of occurrence क्या होगी, कुछ भी नहीं है यार। लास्ट अकरेंस का इंडेक्स माइनस फर्स्ट का इंडेक्स प्लस वन। क्या मतलब है इस बात का? Five minus two plus one, three plus one, four. और टोटल कितनी बार थ्री है? एक, दो, तीन, चार। तो अगर आपको टोटल नंबर ऑफ अकरेंस निकालनी हो तो आप ये फर्स्ट और लास्ट के इंडेक्स से निकलवा सकते हैं इस प्रकार। तो टोटल नंबर ऑफ अकरेंस भी आपको निकालनी आ चुकी है, ये आप चीज सीख चुके हैं, ठीक है। बहुत प्यारी गेम थी। पहले का इंडेक्स निकाल लो, लास्ट का इंडेक्स निकाल लो, फिर फॉर्मूला लगा दो कि यार last index minus first index plus one, इससे आपकी टोटल नंबर ऑफ अकरेंस आ जाएगी, टोटल नंबर ऑफ अकरेंस, ठीक है। तो हमने अपनी पहली प्रॉब्लम यहाँ पर खत्म कर ली है यार। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारी दूसरी प्रॉब्लम की तरफ। दूसरी प्रॉब्लम क्या कहती है? दूसरी प्रॉब्लम कहती है peak index in a mountain array. अच्छा, क्या मतलब है इस बात का? क्वेश्चन कहता है peak index in a mountain array. Binary search के केस में आपके LeetCode के जो ये लेबलिंग है ईजी मीडियम हार्ड वाली, इस पर विश्वास मत करना। ये कुछ भी करता है, ईजी को हार्ड दिखा देता है और <laughs> मीडियम को ईजी दिखाता है, कुछ भी कर देता है। तो Binary Search पर विश्वास ना करें। तो मैं आपको कह रहा हूँ कि यार peak index in mountain array. चलो क्या कहता है ये क्वेश्चन कि आपका array जो है उसका माउंटेन बोल रहे हैं और उसमें ये सारी प्रॉपर्टीज है कि उसमें एटलीस्ट तीन Element होंगे ही होंगे और शुरुआत में ऐसा ऑर्डर होगा और आई इंडेक्स के बाद ऐसा ऑर्डर होगा, ठीक है। इसने बोला कि गारंटी है कि आपका array माउंटेन होगा ही होगा, इस बात की उसने गारंटी हमें दे दी है। बहुत बढ़िया। माउंटेन कैसा होता है? माउंटेन इस प्रकार का होता है। तो आपका जो array यहाँ पर दिया हुआ है इसने गारंटी दी कि वो माउंटेन टाइप का ही होगा। अगर हम पहले array की बात करें वो है जीरो वन जीरो, तो जीरो यहाँ पे आ गया, फिर वन तो जीरो से ऊपर होगा, वन यहाँ पे आ गया और वापस जीरो। ग्राफ की मैं बात कर रहा हूँ, एक बार चलो आपको ग्राफ की फॉर्म में दिखाऊं। ग्राफ की फॉर्म में अगर मैं आपको दिखाऊं, मान लो माइनस वन से हमने स्टार्ट किया, ये जीरो है और ये वन है, तो ये आ गया भाई जीरो पहला, और ये हमारा इंडेक्स हो गया जीरो वन टू थ्री, ये मेरे इंडेक्स, ठीक है। और ये इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी हुई जीरो, उसके बाद आपका वन आया और फिर जीरो आ गया, तो माउंटेन की फॉर्म में बन गया ना आपका ग्राफ। अगला अगर मैं देखूं तो वो कहता है zero two one zero, zero two one zero, तो जीरो टू वन जीरो, फिर से माउंटेन बन गया यार। अगला क्या कहता है zero ten five two, zero ten five two, ये हो गया जीरो, ये हो गया टेन, ये हो गया फाइव और ये हो गया टू। इस प्रकार आपने एक और ग्राफ बना लिया। अगला कहता है थ्री फोर फाइव वन, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव और ये हो गया वन। इस प्रकार आपका एक और माउंटेन बन गया, ठीक है। इस प्रकार आपको समझ में आ गया कि ये array को माउंटेन क्यों बोल रहा है और हम करना क्या चाहते हैं वो देख लेते हैं एक बार, ठीक है। पर आपको ये समझ में आ गया कि यार माउंटेन क्यों बोल रहा है array को। उसने स्टार्टिंग बोला था ना यार, इस फॉर्मूले की बात कर रहा था वो कि यार शुरू में सारे इस प्रकार के होंगे, यानी कि ये सारे इस प्रकार के फॉलो कर रहे हैं कि यार मैं अगर यहाँ की बात करूँ तो ये था थ्री, ये था फोर, ये था फाइव, ऐसे लिख सकता हूँ मैं इसको, थ्री लेस देन फोर है और फोर लेस देन फाइव है, ये रिलेशन फॉलो कर रहे हैं। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये था फाइव और ये था वन, ऐसे इस प्रकार। तो इन दोनों रिलेशन की वो बात कर रहा था यार।
ठीक है, तो क्वेश्चन में समझ में आ गया कि array है माउंटेन की शेप में है, मतलब उसमें वैल्यूज इस प्रकार पड़ी है कि वो एक माउंटेन बनाती है। आपको क्या करना है, आपको उस माउंटेन का जो पीक Element है, जो उसकी चोटी पर Element पड़ा हुआ है, सबसे मैक्सिमम Element पड़ा हुआ है, वो निकाल के देना है। भैया मैक्सिमम Element निकालना है, बहुत आसान है। अगर मेरे पास कोई array पड़ा हुआ है और मुझे मैक्सिमम निकालना है, तो मैंने तो यार अभी क्या किया था, लीनियर सर्च के द्वारा निकाल लिया था ना कि मैं पूरा array ट्रैवर्स कर लूंगा और मेरा मैक्सिमम Element निकल जाएगा। पर उसके लिए कॉम्प्लेक्सिटी क्या थी दोस्त, ऑफ एन। क्यों? क्योंकि मैंने फोर लूप चलाया था जीरो से लेकर एन तक, है ना। तो आपको अभी के लिए ऑफ एन में करना आता है, बट भैया आपने कहा था Binary Search जो होती है वो सॉर्टेड फंक्शन पे लगती है, या तो इस प्रकार सॉर्टेड हो या तो इस प्रकार हो, पर ये तो इस प्रकार है ना। अभी बताते हैं किस प्रकार हम गेम खेलने वाले हैं। तो हमें ये समझ में आ गया कि यार पहले ये इंक्रीजिंगली सॉर्टेड है और उसके बाद में ये डिक्रीजिंगली सॉर्टेड है। सॉर्टेड तो है पर, है ना, ऐसा नहीं है कि ऐसा ऐसा चल रहा हो, ऐसा नहीं है, या कुछ भी रैंडम चल रहा हो, कुछ नहीं। एक पैटर्न तो बन रहा है कि एक माउंटेन की फॉर्म में है, पहले इंक्रीजिंग सॉर्टेड है, उसके बाद डिक्रीजिंग सॉर्टेड है, इस प्रकार से गेम चल रही है। हमें अब तक ओ एन का सोल्यूशन पता है, क्या हम इससे कम में कर सकते हैं? क्या हम लॉग एन में सोल्यूशन निकाल सकते हैं? हमें निकालना क्या है, इस माउंटेन की पीक निकालनी है। ठीक है, इस चीज को एक बार करने का ट्राई करते हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिंपल सा ही क्वेश्चन है और करने का ट्राई करते हैं एक बार। देखो ये पूरी जो लाइन है ये एक रिलेशन फॉलो करती है, वो क्या है कि यार A R R of I is less than A R R of I plus one, हाँ या ना, यानी कि हर पीछे वाला Element आगे वाले से छोटा है। ठीक है, और आपकी जो ये पूरी लाइन है ये क्या फॉलो करती है कि यार A R R of I is greater than A R R of I plus one, बिल्कुल ठीक है, है ना, इसमें हर पीछे वाला Element आगे वाले से बड़ा है। ठीक है, और तीसरी चीज क्या है, ये जो पीक है ये भी एक रिलेशन फॉलो करती है, क्या कि यार ये पीक जो है पीछे वाले से बड़ी है आई माइनस वन से, और ये आगे वाले से भी बड़ी है, यानी इस वाले से भी बड़ा है और आगे वाले से भी बड़ा है। ये तीन ऑब्जर्वेशन आपको अब तक दिख गई है कि हाँ पीक जो है वो दोनों से बड़ा है और आपकी जो लेफ्ट लाइन जो है, लेफ्ट स्लोप है वो आगे वाले से छोटा है और राइट वाला आगे वाले से बड़ा है। इस प्रकार तीन चीजें आपने निकाल ली। इसका देखते हैं कुछ यूज होना भी है कि नहीं होना, बट आपने तीन ऑब्जर्वेशन तो निकाल लिया। ठीक है, अब हम एक बार ट्राई करते हैं अपने array के अंदर कि हमें क्या करना है। ठीक है, तो अब एक बार हम ट्राई करते हैं समझने का कि कैसे इसको किया जा सकता है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि मेरे पास ना एक माउंटेन पड़ा हुआ है, ये वाला एक माउंटेन मेरे पास है और मेरे पास एक array में वैल्यूज पड़ी हुई है, एक array में वैल्यूज पड़ी हुई है, हाँ ठीक है, और वो वैल्यू क्या है, three four five one, three four five one. सबसे पहला काम मिड निकाल लो। हमने मिड निकाला यार, मिड कैसे निकला, स्टार्ट प्लस एंड, स्टार्ट क्या है जीरो, एंड क्या है थ्री अपॉन टू, यानी कि वन। ये है जीरो, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, आपका मिड हो गया ये वाला।
है ना? अब कंडीशन सोचनी है, हमें कंडीशन सोचते ही हमारा आंसर आ जाएगा बहुत प्यार से, ठीक है? हमने बोला कि यार if A R R of mid is less than A R R of mid plus one, ये क्या बात हुई? हमने बोला कि ये वाला Element आगे वाले से छोटा है, यानी हम इस लाइन की बात कर रहे हैं। हमने पीछे डिस्कस किया ना अभी यहाँ पे कि यार आई और आई प्लस वन, ये छोटे वाली कंडीशन इस लाइन के लिए थी। तो हमने बोला कि यार अगर ये इससे छोटा है तो इस लाइन की हम बात कर रहे हैं, है ना। स्टार्टिंग आपका स्टार्ट यहाँ पे होगा और एंड इस यहाँ पे होगा, यहाँ पे स्टार्ट होगा और यहाँ पे एंड होगा, बिल्कुल ठीक है। तो अगर मैं इस लाइन की बात कर रहा हूँ और यानी मेरा Element जो है वो छोटा है, यानी इसी लाइन में कहीं पर लाई करता है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ये वाला Element निकालना है, तो मुझे अपने स्टार्ट को उठा के यहाँ लेके जाना पड़ेगा। बात समझे? मेरा जो Element है मिड वाला, जिसको मैं कंपेयर कर रहा हूँ इस टाइम पे, अगर वो इस लाइन पे लाई करता है तो मुझे एस को यहाँ पर लाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मुझे ये वाला Element निकालना है, ई यहाँ पर है, मुझे एस और ई को अपने आंसर के पास लेके जाना पड़ेगा ना। तो इस केस में मेरा जो एस है वो क्या हो जाएगा, मिड प्लस वन हो जाएगा। निकल गई एक कंडीशन। एल्स, इसके अलावा, इसके अलावा क्या करोगे? इसके अलावा दो चीजें हो सकती है यार, या तो आपका Element जो है वो इस लाइन पे लाई करता है, ठीक है, अगर इस लाइन पे लाई करता होता तो आप एंड को उठा के यहाँ ले आते, पहली चीज। दूसरी चीज कि या तो आपका जो Element है, जो मिड है, वो पीक को ही दर्शा रहा है, वो आंसर ही है, समझ गए इस बात को। या तो आपका Element जो है इस लाइन पे लाई करता होगा, या तो आपका Element पीक Element ही होगा। तीन चीजें है ना, या तो इस लाइन पे कुछ होगा, या तो इस लाइन पे कुछ होगा, या तो पीक होगा। तो हमने पहली कंडीशन निकाल ली कि यार इस लाइन पे एक Element है तो एस को आगे ले आओ। एल्स क्या होगा, या तो इस लाइन पे आपका Element पड़ा है मिड वाला, या तो पीक Element ही है। इन दोनों ही केस हम एल्स को पीछे लेके आ रहे होंगे, एल्स को यहाँ ले आओ, एल्स को यहाँ ले आओ, है ना। तो हमने क्या, एल्स नहीं, एंड को, एंड को पीछे लेके आ रहे होंगे। तो हमने बोला एंड या फिर E is equals to mid. बढ़िया भैया, पीछे जितने भी क्वेश्चंस किए हैं वहाँ पे मिड माइनस वन करते हुए आए हैं, यहाँ मिड क्यों किया है? बहुत प्यारा कैच है आपका यार ये। मान लेते हैं मैं यहाँ पे मिड माइनस वन कर देता यार, एंड या फिर हमने ई, कुछ भी जो आपको लगे, E is equals to mid minus one ये कर देता तो क्या होता? तो हमारा जो ये पीक वाला केस था, जहां पे मैं आपको कहता हूं कि यार आपका जो इस एल्स के अंदर जब हम बात कर रहे हैं तो आपका वो इस लाइन पे भी लाई कर सकता है और वो पीक Element भी हो सकता है। तो अगर मैंने मान लो वो पीक Element था, मैंने मिड माइनस वन कर दिया, तो आपका एल्स उठ के इस लाइन के ऊपर आ जाएगा, क्योंकि अगर ये मिड है तो मिड माइनस वन जो है वो इस लाइन पर लाई करेगा। समझे इस बात को? दोबारा समझाते हैं। मैंने बोला कि देखो, मैंने आपको एक कंडीशन लेस देन वाली बता दी कि यार आपका मिड जो है वो मिड प्लस वन से छोटा है, ये मैंने आपको समझा दिया। अगर ये छोटा है तो हम इस लाइन की बात कर रहे हैं, लेफ्ट वाली, यानी कि आपका मिड जो है यहाँ पे कहीं पे लाई करता होगा। इस केस में आपको अपने स्टार्ट को उठाकर यहाँ लाना पड़ेगा। तो आपने बोल दिया था कि यार start is equals to mid plus one. अब मैंने बोला एल्स, एल्स मतलब या तो आपका मिड इस लाइन पर लाई करता है, या तो आपका मिड जो है वो पीक Element ही है। तीन चीजें हैं, एक लाइन ये, एक लाइन ये और पीक Element. तो एल्स के केस में या तो आपका मिड यहाँ लाई करता होगा या तो वो यहाँ होगा। अगर वो यहाँ लाई करता है तो, तो मैं बोल सकता था मिड माइनस वन, बट अगर वो पीक Element ही है तो भाई मैं मिड माइनस वन नहीं बोल पाऊंगा। क्यों? क्योंकि जो पीक है उसको मिड दिखा रहा है अभी। अगर मैं मिड माइनस वन की बात करूँ तो मिड माइनस वन तो इसके पीछे आएगा ना, जो कि इस लाइन पर आ जाएगा, जो घटिया आंसर होगा, गलत आंसर होगा। तो मैंने एल्स में जाके लिख दिया कि end is equals to mid मेरे दोस्त। इस प्रकार आपने अपना सोल्यूशन तैयार कर लिया। क्या मैं इसको कोड करूं? बिल्कुल। तो मैं आपको कोड करके दिखाता हूं कि यार ये कैसी चीज़ है। तो अगर मान लो मैंने यहाँ पर कोड करना शुरू किया, मैंने बोला कि int s is equal to zero, int e is equal to A R R dot size minus one. मैंने बोला कि int mid is equals to s plus e minus s by two, जो कि हमने डिस्कस किया था पिछले लेक्चर में। मैंने बोला while s less than equal to e, और मैं यहाँ पे एक गलती कर रहे हैं हम, ठीक है, दिखाएंगे आपको आगे जाके। If A R R of mid is less than A R R of mid plus one, इस केस में क्या करना है हमें, इस केस में एस को आगे लेके जाना है, स्टार्ट को आगे लेके जाना है। एल्स हमें क्या करना है, एंड को मिड पे लेके जाना है। बहुत बढ़िया। और फिर हम मिड को अपडेट कर देंगे, फिर हम अपना आंसर जो है वो रिटर्न कर देंगे। आंसर कहाँ पर होगा, ये आपको एक क्वेश्चन करके दिखाते हैं, फिर समझाएंगे, ठीक है। एक बार देखते हैं हमें रिटर्न क्या करना होगा। चलो हमने एक क्वेश्चन उठा लिया। ये क्वेश्चन क्या कहता है, रिश्ता क्या कहलाता है कि यार थ्री फोर फाइव और वन। मिड इस केस में क्या आ गया, zero one two three, starting में जो आपका स्टार्ट है वो यहाँ पड़ा है और एंड जो है वो यहाँ पड़ा है। आपका मिड क्या आ गया, zero plus three upon two that is one. तो इसका मतलब आपका ये हो गया मिड, ठीक है। आपकी की जो है, एक बार देखते हैं, की की नीड नहीं है, हम यहाँ पर पीक Element निकाल रहे हैं। तो अब आपने क्या किया, इसमें अपनी कंडीशन आके देखी कि यार आ, ये आपका मिड वाला Element अगर है तो आपने देखा कि यार क्या फोर और उसके आगे वाला ये वाले रिलेशन में आता है, क्या फोर लेस देन फाइव है? अरे हाँ। तो इस केस हमें क्या करना है, स्टार्ट को आगे बढ़ाना है। तो start is equals to mid plus one that is one plus one that is two. तो आपका जो स्टार्ट है वो टू पे उठ के आ गया, ठीक है। इस प्रकार आप इस वाले पार्ट के अंदर आ गए। तो अब आपका पार्ट जो बचा है वो किस प्रकार का है यार, फाइव और यहाँ पे वन। इंडेक्स की बात अगर करें तो ये है टू और ये है थ्री। बहुत बढ़िया। अब हमने क्या किया, फिर से मिड निकाला कि यार मिड निकाल दे दोस्त, वो आ गया two plus three upon two that is five upon two that is two. तो यानी कि ये मेरा मिड Element हो गया इस बार।
मैंने पहली कंडीशन चेक करी A R R of mid less than A R of mid plus one, तो फाइव लेस देन वन ना, तो आप जाओगे एल्स वाले पार्ट में। एल्स वाले पार्ट में हमने क्या बोला था कि ई को आगे बढ़ा दे, मिड कर दे, तो ई क्या हो गया, टू हो गया, राइट। तो आपने ई को टू कर दिया। स्टार्टिंग में एस यहाँ पड़ा था, ई यहाँ पड़ा था, ई को उठा के आपने टू कर दिया। आप इस वाले पार्ट में आ गए, आपने क्या लिखा नीचे आगे, फाइव, एस यहीं पे है, ई भी यहीं पे है, और इसका इंडेक्स क्या है, टू है। डन है। अंदर क्या पड़ा है, अंदर फाइव पड़ा है, ठीक है, इस प्रकार पड़ा हुआ है। अब एक चीज ध्यान से देखें जो हमने गलती इस कोड में करी है वो क्या है, देखते हैं। हमने यहाँ पे मिड निकालने का ट्राई किया, वो आ गया दो प्लस दो अपॉन दो, दैट इज दो, तो आपका मिड यही आ गया। आपने क्या किया, इसको कंपेयर किया इसके आगे वाले से, ठीक है, तो आपने फाइव को कंपेयर कर दिया वन से, तो ये तो चीज़ें ऑलरेडी हम कर चुके हैं ना पहले वाले स्टेप में, दोबारा क्यों कर रहे हैं। इसका मतलब हमें यहाँ पे इक्वल टू का साइन नहीं लगाना था, हमें तब तक चलाना जब तक एस जो है लेस देन ई है, ठीक है। उसके बाद हम बाहर आ जाएंगे। जब हम बाहर आते हैं तो हमारा जो एस वाली गेम है वही हमारा आंसर होगा। हमने बोल दिया रिटर्न एस, उसी में हमारा पी का Element पड़ा हुआ है। मैंने बोला रिटर्न एस। मैं इसको चला के देखता हूँ कि सही चला भी है या गलत लिख दिया मैंने। चलाओ, मैंने चलाया, सही चल रहा है। मैंने बोला यूज एग्जाम्पल टेस्ट के सारे टेस्ट के चला भाई, रन करके दिखा, सारे सही चल रहे हैं, ठीक है। अब मुझे थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आ रहा है कि मेरा आंसर सही हो सकता है, तो क्या मैं इसको सबमिट कर दूं? बिल्कुल भैया कर दो। अब हमने इसको सबमिट कर दिया, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने 59.26% of C plus plus online solution को बीट कर दिया है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो ये क्वेश्चन मैंने बारह दो दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस, उन्नीस तारीख, पाँच महीने पहले भी क्वेश्चन किया था कभी बैठ के, ठीक है। और ठीक है, तो आपके सामने सच्चाई पड़ी हुई है कि एक बार किया था रॉन्ग आंसर भी आया हुआ, एक बार किया एक्सेप्टेड भी आया हुआ। तो ये आपको समझ में आ गया कि यार इस प्रकार ये सोल्यूशन हम निकालने वाले हैं। कोड एक बार दोबारा आपको मैं दिखा देता हूँ अच्छे से। आपने क्या किया, आपने स्टार्ट एंड मिड बना लिया Binary Search के लिए, आपको पता ही है। उसके बाद आपने क्या किया, आपने सिंपल सी कंडीशन चेक करी कि दोस्त अगर तो मेरा A R R of mid less than A R R of mid plus one है, तो इसका मतलब मैं इस लाइन पे हूँ। इसका मतलब मैं इस लाइन पे, क्या मतलब है, इसका मतलब है कि मिड वाला जो Element है वो इस लाइन पे एग्जिस्ट करता है। इस माउंटेन के अंदर तीन एंटिटी है, पहली ये लाइन है, दूसरी ये लाइन है और तीसरा ये पीक पॉइंट है, ये तीन एंटिटी है। तो अगर मैं इस लाइन पर लाइक करता हूँ तो मुझे अपने स्टार्ट को जो है आगे लेके जाना पड़ेगा। तो मैंने बोल दिया start is equal to mid plus one, ये इसके अंदर था। फिर मैंने बोला एल्स, एल्स मतलब दो चीज़ें बची हैं यार, कि या तो मेरा मिड जो है वो इस लाइन के ऊपर है, इस लाइन के ऊपर है यहाँ पर कहीं पर, या फिर वो ही पीक पॉइंट है।
अगर वो इस लाइन के ऊपर है तो तो मैं मिड माइनस वन कर सकता हूँ, बट यार अगर मैं इसमें मिड माइनस वन करने लग जाऊँ, जैसे हम ऑलरेडी करते आ रहे हैं, तो ये देखो ये किसको दर्शाता है, ये मिड को दर्शाता है। तो मिड माइनस वन किसको दर्शाएगा, किसी ऐसे Element को जो कि इस लाइन पे पड़ा है, जो कि हम नहीं करने वाले। तो हमने क्या किया, हमने एंड को मिड ही रख लिया यार। इस प्रकार हमने गेम सॉल्व करी है कि हाँ ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी मेरे हिसाब से। अगर आपको नहीं समझ में आई दोबारा एक बार रिपीट करके देखें, आपको समझ में आ जाएगी। नहीं तो LeetCode का डिस्कस सेक्शन है, यहाँ पे आपको और प्रकार के सोल्यूशन मिलेंगे, इसको देख के इसको सॉल्व करके आपको और मजा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। कॉम्प्लेक्सिटी ओ लॉग ऑफ एन हो चुकी है, ओ लॉग ऑफ एन में हमने किसी Mountain Array के अंदर पीक का Element निकालना सीख लिया। तो ये चीज़ हम कर चुके हैं यार, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। हमने यहाँ पर सीख लिया कि हमारा फर्स्ट अकरेंस कैसे निकालेंगे, लास्ट अकरेंस कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ अकरेंस कैसे निकालेंगे टोटल। हमने सीख लिया कि पीक Element आप एक Mountain Array के अंदर कैसे निकाल सकते हैं। अगर भैया मुझे Homework देना हो आपको आज के लिए, तो मैं आपको क्या दूंगा Homework में, मैं आपको बोलूंगा कि एक क्वेश्चन होता है find pivot in an array, find pivot in an array, इस प्रकार का ये क्वेश्चन आपके लिए Homework है। अगले लेक्चर के अंदर हम एक क्वेश्चन करेंगे find element in a sorted and rotated array, तो उसके लिए आपको ये अगर आता हो तो मजा आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमने कुछ क्वेश्चन कर लिए, आगे दो लेक्चर और आने वाले हैं जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। कमेंट जरूर करके जाना, जोश जरूर दिखाते रहना, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, see tata, bye bye.